Hello students, 12th class accountancy की इस वीडियो सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज हम Accounts का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ रहे हैं, जो कि है Goodwill का Valuation. और इस वीडियो में आज हम अपने लास्ट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं इस चैप्टर का, वो है Capitalisation Method. तो Capitalisation Method के थ्रू किस तरीके से क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना होता है, वो आज मैं इस वीडियो में आप सभी को मेथड भी बताऊंगा और कुछ क्वेश्चंस भी आपको इस वीडियो में ही सॉल्व करवाऊंगा। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं sanjeev kumar और आप देख रहे हैं मेरे चैनल Top Classes Accounts. तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Capitalisation Method है। तो Capitalisation Method को आप दो टाइप से कर सकते हैं। पहला है आपके पास, आप जो है एवरेज प्रॉफिट मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं, एवरेज प्रॉफिट मेथड से, और यहाँ पर आप जो है सुपर प्रॉफिट से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो एवरेज से कैसे सॉल्व करना है और सुपर से कैसे सॉल्व करना है, वो एक अलग-अलग थिंग्स हैं, दोनों को मैं आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा। तो एवरेज प्रॉफिट से जब आप इसको निकालेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ पर निकालेंगे नेट एसेट्स, और नेट एसेट्स का सिंपल सा फॉर्मूला होगा आपके पास कि आप जो है वो टोटल एसेट्स में से माइनस कर दीजिए आपकी जो आउटसाइडर, आउटसाइडर लाइबिलिटीज़ होती हैं, ठीक है, उन सभी को आप यहाँ से माइनस कर दीजिएगा। और अगर आउटसाइडर लाइबिलिटी नहीं है तो यहाँ पर टोटल लाइबिलिटी से भी आप काम चला सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। और फिर इसके बाद आप जो है यहाँ पर निकालेंगे कैपिटल एम्प्लॉयड। तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकालना मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, अगर नहीं आता आपको तो प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखें आप सभी, ठीक है। तो आपके पास Goodwill का यहाँ पर सिंपल सा फॉर्मूला हो जाएगा, Goodwill इक्वल्स टू हो जाएगी आपके पास कैपिटल एम्प्लॉयड, जो भी कैपिटल एम्प्लॉयड आपने निकाला होगा उस कैपिटल एम्प्लॉयड में से आप माइनस कर देंगे आपका नेट एसेट्स, जो भी नेट एसेट्स आपकी आई है, तो आपके पास Goodwill निकल के आ जाएगी। वहीं अगर हम बात करते हैं सुपर प्रॉफिट से निकालने की, तो सुपर प्रॉफिट से निकालने के लिए आप जो है सबसे पहले सुपर प्रॉफिट निकालेंगे। तो सुपर प्रॉफिट भी मैंने आपको सुपर प्रॉफिट मेथड में निकालना बताया था, अगर नहीं देखी हो वीडियो देख सकते हैं, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और कार्ड्स में भी डाल दूंगा, ठीक है। तो Goodwill इक्वल्स टू हो जाता है यहाँ पर सुपर प्रॉफिट, ठीक है, सुपर प्रॉफिट इंटू कर देंगे आप इसको हंड्रेड से और डिवाइड कर देंगे आप इसको नॉर्मल रेट से, तो आपके पास यहाँ पर सुपर प्रॉफिट कैपिटलाइज मेथड से Goodwill निकल कर आ जाती है, ठीक है। तो ये थे कुछ फॉर्मूले। अब हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास, बिजनेस जो है अर्न करता है एवरेज प्रॉफिट एक लाख का, और find out the value of goodwill of capitalise method given that assets is इतना और एक्सटर्नल लाइबिलिटी है आपके पास एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की, ठीक है। और नॉर्मल रेट दिया हुआ है बिजनेस का टेन परसेंट। तो आप सबसे पहले क्या निकालें, सबसे पहले आप कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लें बच्चों। कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए देखिए आपको जो है बिजनेस के लिए चाहिए कि एवरेज प्रॉफिट गिवन है, तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए आप एक और फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में अभी बता रहा हूँ। एम्प्लॉयड ठीक है, इक्वल्स टू होगा एवरेज प्रॉफिट। एवरेज प्रॉफिट से भी आप निकाल सकते हैं। एवरेज प्रॉफिट का आप जो है इंटू कर देंगे इसको हंड्रेड से और यहाँ पर रख देंगे आप इसका रेट, जो भी रेट क्वेश्चन में गिवन होगा। तो देख लीजिए यहाँ पर आपके पास एवरेज प्रॉफिट जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो है आपके पास एक लाख रुपए का। तो एक लाख रुपए into hundred into hundred divide by rate ten percent, तो ये आपके पास दस लाख का आ जाएगा कैपिटल एम्प्लॉयड। अब आप नेट एसेट्स निकाल लीजिए। तो नेट एसेट्स का भी मैंने आपको फॉर्मूला बताया कि आपके पास कैसा हो, क्या होता है फॉर्मूला, टोटल एसेट्स माइनस कर दीजिए टोटल एसेट्स में से आपके पास जो भी एक्सटर्नल या आउटसाइडर आपके पास लाइबिलिटीज़ होती हैं उनको, तो एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ को यहाँ से हम माइनस कर देंगे बच्चे। तो आपके पास टोटल एसेट्स दी हुई है क्वेश्चन में, देखिए दस लाख की, और आपके पास एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ दी हुई है एक लाख अस्सी हज़ार, तो आपके पास आठ लाख बीस हज़ार रुपये का यहाँ पर नेट आपके पास नेट एसेट्स यहाँ पर आ जाएगा आठ लाख बीस हज़ार रुपये का। तो आप अगर Goodwill निकालना चाहते हैं तो Goodwill इक्वल्स टू यहाँ पर फॉर्मूला हो जाएगा आपके पास कैपिटल एम्प्लॉयड, कैपिटल एम्प्लॉयड में से आप माइनस कर देंगे बच्चे capital employed minus net assets, net assets इसमें से माइनस कर देंगे। तो कैपिटल एम्प्लॉयड दस लाख की आई थी, अभी हमने निकालना सीखा, और इसमें से आठ लाख बीस हज़ार माइनस कर देंगे तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये की आपकी क्या आ गई बच्चे, Goodwill आ गई। तो आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन में एक लाख अस्सी हज़ार, बिल्कुल एक लाख अस्सी हज़ार की हमारे पास Goodwill है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, next question, next question thirty nine question है। तो यहाँ पर आपके पास जो है एवरेज प्रॉफिट निकालना है, profit for the last five years दिया हुआ है एंड कैपिटलाइज रेट दी हुई है और नेट एसेट्स निकाल के दिया हुआ है। तो सबसे पहले एवरेज प्रॉफिट निकाल लीजिए। तो एवरेज प्रॉफिट इक्वल्स टू सारे ईयर्स का प्रॉफिट जोड़ दीजिए, fifty four thousand plus forty two thousand plus thirty nine thousand plus sixty seven thousand plus fifty nine thousand, ठीक है, डिवाइडेड बाय फाइव कर दीजिए क्योंकि फाइव ईयर्स का प्रॉफिट है। तो आपके पास कितना हो जाएगा, fifty four plus forty two plus thirty nine plus sixty seven plus fifty nine आपके पास। तो ये आ गया आपके पास दो लाख सोलह इकसठ हज़ार डिवाइडेड बाय फाइव, डिवाइड कर देंगे फाइव से तो आपके पास आ जाएगा पाँच दो दो, ठीक है, बावन हज़ार दो सौ। अब इसके बाद देखिए आप कैपिटल एम्प्लॉयड निकालेंगे तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, capital employed equals to equals to average profit into कर देंगे हंड्रेड से, ठीक है, या नॉर्मल प्रॉफिट हो या एवरेज प्रॉफिट हो, इंटू कर देंगे हंड्रेड से, डिवाइड कर देंगे रेट से, तो आपके पास यहाँ पर एवरेज प्रॉफिट क्वेश्चन में 255 इतना और 100 रेट क्वेश्चन में गिवन था कितने का, 20% का, 20%। तो देखिए आप 5 से इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए एक्चुअली, तो आपके पास ये आ जाएगा 2,61,000 रुपये आपके पास ये आ जाएगी कैपिटल एम्प्लॉयड। अब आप Goodwill का फॉर्मूला लगाइए तो Goodwill इक्वल्स टू आपके पास होगा कैपिटल एम्प्लॉयड, क्वेश्चन में जो आई होगी कैपिटल एम्प्लॉयड माइनस कर दीजिए कैपिटल एम्प्लॉयड से नेट एसेट्स, नेट एसेट्स। तो कैपिटल एम्प्लॉयड आपके पास है दो लाख दस हज़-, दो लाख इकसठ हज़ार की, इसमें से नेट एसेट्स माइनस करेंगे तो नेट एसेट्स क्वेश्चन में 2 लाख रुपए की दी हुई है, देख लीजिए, ठीक है, 2 लाख रुपए। तो आपके पास यहाँ से 61,000 रुपये की Goodwill आ जाएगी। मैच कर लेते हैं क्वेश्चन में, बिल्कुल सही है, 61,000 की Goodwill आ गई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझ में तो आ रहा है ना सभी को, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। Top classes ऐप भी डाउनलोड कर लो, फुल प्रीमियम कोर्सेज मिलते हैं वहाँ पर, ठीक है। और इस नंबर पर कांटेक्ट कर लेना अगर समझ में ना आए तो ज़्यादा जानकारी के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 41 देख लीजिए अब आप। Earn of profit this normal rate of return is 10%, the total assets, uh, excluding goodwill and total का लायबिलिटी इज दिस, ठीक है, दिस, ठीक है। And calculate the value of goodwill according to the capitalise super profit, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना है बच्चे, एवरेज, फिर उसके बाद नॉर्मल प्रॉफिट, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर आपके पास टोटल एसेट्स और आउटसाइडर लायबिलिटीज़ दी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल सकते हैं और नॉर्मल रेट दी हुई है, तो यहाँ पर आपके पास प्रॉफिट अर्न हो रहा है इतने का, तो नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लेंगे। तो सबसे पहले तो हम कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लेते हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड इक्वल्स टू आपके पास होगा, कैपिटल एम्प्लॉयड इक्वल्स टू आपके पास total assets, total assets minus all liability, outsider liability है, मैं खाली लायबिलिटीज़ लिख रहा हूँ, ठीक है। तो टोटल एसेट्स है 55 लाख की, माइनस कर दीजिए इसमें से लायबिलिटीज़ 14 लाख की, तो आपके पास यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो आएगी 55 माइनस 14 lakh equals to 41,000। अब आप जो है नॉर्मल प्रॉफिट निकालेंगे तो नॉर्मल प्रॉफिट इक्वल्स टू होता है कैपिटल एम्प्लॉयड का नॉर्मल रेट। कैपिटल एम्प्लॉयड च-, 41 लाख, नॉर्मल रेट 10%, तो ये आपके पास आ जाएगा 4,10,000 रुपये का नॉर्मल प्रॉफिट। अब आप एसपी निकालेंगे, सुपर प्रॉफिट, तो फॉर्मूला होता है average profit minus normal profit, ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में भी बताया हुआ है। तो एवरेज प्रॉफिट 5 लाख का क्वेश्चन में दे रखा है, ऊपर देख लीजिए आप सभी, 4,10,000 का नॉर्मल प्रॉफिट आ गया, 90,000 का सुपर प्रॉफिट आया, अब आपके पास जो फॉर्मूला होगा Goodwill का वो चेंज होगा। Goodwill का फॉर्मूला आपके पास लगेगा सुपर प्रॉफिट, जो भी क्वेश्चन में सुपर प्रॉफिट दिया होगा, इंटू कर देंगे आप इसको हंड्रेड से, डिवाइड कर देंगे आप इसको रेट से, जो नॉर्मल रेट होगा। तो सुपर प्रॉफिट नब्बे हज़ार का है, इंटू कर दीजिए हंड्रेड से, नब्बे हज़ार इंटू हंड्रेड, रेट है टेन परसेंट आपके पास, तो ये आपके पास नौ लाख रुपए की Goodwill यहाँ से निकल कर आ जाएगी। कितनी Goodwill? नौ लाख। मैच कर लेते हैं, बिल्कुल नौ लाख की आपके पास Goodwill आ रही है बच्चे, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number forty six. Top classes app ज़रूर डाउनलोड करें क्योंकि प्रीमियम कोर्सेज वहीं मिलते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, बहुत अच्छे कोर्सेज आपको वहाँ मिलेंगे। A business had a earn a profit of average profit this for the last few years and normal rate of ten percent and capitalize super profit से, ठीक है। And super profit method if the goodwill is this and three years purchasing super profit assets of a business is this, external liability is this. तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लीजिए, कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों से अलग अलग निकालना है आपको इसमें क्वेश्चन, ठीक है। Capital employed total assets minus external liability. क्या फॉर्मूला लिखूं इस बार? मेरे ख्याल से नहीं लिखना चाहिए मुझे, क्या लिख दूं? नहीं, चल जाएगा यार, अभी अभी तो लिखा है, ठीक है। तो टोटल एसेट्स दी हुई है चालीस लाख की, माइनस कर दीजिए एक्सटर्नल लाइबिलिटी सात लाख बीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये आपके पास आ जाएगा तीस लाख बत्तीस लाख अस्सी हज़ार रुपये का कैपिटल एम्प्लॉयड। नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लीजिए, नॉर्मल प्रॉफिट इक्वल्स टू हो जाएगा बच्चे कैपिटल एम्प्लॉयड बत्तीस लाख अस्सी हज़ार इंटू रेट, रेट कितना है टेन परसेंट, तो टेन परसेंट निकाल लेंगे, तीन लाख अट्ठाईस हज़ार का नॉर्मल प्रॉफिट आ गया। अब आप एसपी निकालिए, सुपर प्रॉफिट, फॉर्मूला होता है average profit minus normal profit. Average profit question में चार लाख दिया हुआ है, देख लीजिए ये रहा, ठीक है। और तीन लाख अट्ठाईस हज़ार का आपके पास यहाँ पर नॉर्मल प्रॉफिट आ गया, तो बहत्तर हज़ार रुपये का आपके पास सुपर प्रॉफिट आया। अगर आप कैपिटलाइज्ड मेथड से करते हैं, Capitalisation method से करते हैं, तो Capitalisation method से Goodwill का फॉर्मूला होगा आपके पास, Goodwill इक्वल्स टू हो जाएगी सुपर प्रॉफिट जो कि बहत्तर हज़ार का है इंटू हंड्रेड अपॉन में रेट जो कि टेन परसेंट की है, तो सात लाख बीस हज़ार आपके पास यहाँ पर कैपिटलाइज मेथड से आ जाएगी, ठीक है। वहीं आप नॉर्मल मेथड से करते हैं तो Goodwill इक्वल्स टू आपके पास होगी super profit into number of year purchases, number of year purchases. तो number of year purchases question में आई थिंक थ्री था ना, ठीक है, देख लेता हूँ, थ्री ही है ये रहा, ठीक है। तो तीन दिया हुआ था, तो सुपर प्रॉफिट बहत्तर हज़ार इंटू थ्री, तो बहत्तर हज़ार इंटू थ्री, तो ये आपके पास आ गया दो लाख सोलह हज़ार रुपये की यहाँ से Goodwill और सात लाख बीस हज़ार की यहाँ से Goodwill. क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स हमने पूरा कर लिया है और यहाँ पर आप सभी का आंसर भी आ गया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास कुछ भी नहीं है भाई, तो क्वेश्चन लगभग लगभग फिनिश हो चुके हैं। तो मैं आशा करता हूँ आप सभी को बहुत अच्छे से चीज़ें जो है समझ में आई होंगी और आप सभी मेरे साथ अब जो है प्रीमियम कोर्सेज ज्वाइन करने के लिए तैयार हैं, तो आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको बोर्ड की बहुत अच्छी तैयारी मैं करवाता हूँ, तो आप top classes ऐप डाउनलोड ज़रूर करें। उसके बाद आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा, तो मैं आपको कोर्स के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा। Top classes ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। और इसी तरीके की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव होता है तो कमेंट ज़रूर करिएगा आप सभी, और चैनल को दोस्तों शेयर कर दीजिए, वीडियोस को शेयर कर दीजिए, फैला दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। मैं आपसे यही कहूँगा, ठीक है, आप सभी शेयर करिए, क्लियर। मैं थोड़ी मेहनत करता हूँ, आप मेरे लिए इतनी मेहनत करिए कि आप अपने सभी दोस्तों के जो भी ट्वेल्थ क्लास में हैं, Accounts पढ़ रहे हैं, उन सभी को इस वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आप एक न्यू व्यूअर हैं मेरे चैनल पर और आप मेरे चैनल पर आए हैं और वीडियो अच्छी लगी लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आपको कहूँगा कि चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो धन्यवाद, अगले वीडियो में मिलते हैं।